दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है सुशील मोदी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मोदी इन्फोटेक। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आप जो भी aeps के ट्रांजैक्शन करते हैं इसके लिए दो अलग अलग संस्थाएं हैं जिनकी गाइडलाइन या मॉनिटरिंग जारी होती है, जिसमें कि एक है NPCI National Payment Corporation of India और दूसरा है RBI। ज़्यादातर जो RBI है वो बैंकों को इंस्ट्रक्शन देता है, लेकिन जब हम आधार से पेमेंट लेते हैं या आधार के थ्रू कोई ट्रांजैक्शन करते हैं, ATM card के थ्रू कोई ट्रांजैक्शन करते हैं, क्रेडिट कार्ड के थ्रू कोई ट्रांजैक्शन करते हैं, तो इसको मुख्य रूप से NPCI govern करता है और इसी को वो अप्रूवल या डिक्लाइन करता है। अगर आप हमारे चैनल पर पहले से बने हुए हैं, लंबे समय से अगर आप हमारे aeps के वीडियो देख रहे हैं, तो आपको पता होगा कि मैं आपको कई वीडियो में जानकारी दे चुका हूं कि आपको 1000 रुपये का जैसे आप ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो उसमें ओवर चार्जिंग के लिए अमाउंट ऐड नहीं करना है। जैसे 1000 निकालते समय 1010, 2000 रुपये निकालते समय 2020, 3000 रुपये निकालते समय 3030। अभी भी ये रॉन्ग प्रैक्टिस कई हमारे रिटेलर भाई अनजाने में या जानकारी होने के बाद भी कर रहे हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा में अक्सर जो आपका सस्पिशियस ट्रांजैक्शन बताता है, मतलब आपकी आईडी से ट्रांजैक्शन नहीं होता, उसकी एक मुख्य वजह ये भी है कि इस प्रकार के ट्रांजैक्शन आपकी आईडी से होते हैं और वो आपकी आईडी को, आपके पैन कार्ड को या आपकी डिवाइस को ब्लॉक कर देता है। तो अभी NPCI ने एक नया रूल जारी किया है कि अगर आप aeps करते हैं या फिर आप ATM card, मतलब जो आधार के माध्यम से ATM card होता है, छोटी वाली डिवाइस, ना कि हम बड़े ATM की बात कर रहे हैं, यहाँ पर जो भी ट्रांजैक्शन होंगे यदि वो 100 रुपये या उससे बड़े हैं तो 50 के मल्टीप्लिकेशन में ही होंगे। अब आप ऐसा कोई अमाउंट नहीं निकाल सकते हैं कि जैसे 1010, 1020, 1030। आपको जो भी अमाउंट निकालना है अगर वो 100 रुपये से बड़ा है तो वो 50 के मल्टीप्लाई में होगा, मतलब 100 रुपये, 150 रुपये, 200 रुपये, 250 रुपये, 300 रुपये, इस तरह 10,000 रुपये तक जो भी होगा वो 50 के मल्टीप्लिकेशन में ही होगा। तो मैं आपको पहले से भी बोल के आया हूँ, आप खुद देख रहे होंगे कि aeps में बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन बैंक, NPCI, RBI लगाता जा रहा है। कई लोगों का बिजनेस प्रभावित भी हुआ है, आईडी बनने की प्रोसेस टफ हुई है। तो कोशिश आप ये करें कि NPCI के जो रूल हैं उनको फॉलो करें। तो अब आपको विशेष रूप से ध्यान देना है कि एरर जरूर पढ़ें, क्योंकि मुझे 2-3 दिन से लगातार बहुत सारे डाउनलाइन के रिटेलर का मैसेज आ रहा था कि सर हम ट्रांजेक्शन नहीं कर पा रहे हैं। वो एरर एक्चुअली रीड नहीं कर रहे थे। जब भी आप ऐसा कोई ट्रांजैक्शन करेंगे जो 50 के मल्टीप्लिकेशन में नहीं है तो वहाँ पर आपको साफ लिख के आता है कि आप 50 के मल्टीप्लिकेशन में ट्रांजैक्शन करें। मतलब जब भी आप 1010, 1020, 2010, 2020 निकालेंगे तो वो अमाउंट नहीं निकल पाएगा। तो या तो आप 1000, 2000, 3000 इसी प्रकार से निकालें या फिर 1050, 2050, 3050 इस प्रकार से आप निकाल सकते हैं। तो यही NPCI की तरफ से एक अपडेट था। यदि ये अपडेट आपके किसी काम का आया हो तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मेरा नाम था सुशील मोदी और आप देख रहे थे AEPS industries का नंबर 1 विश्वसनीय चैनल modiinfotech।